Hey guys welcome back to my channel BeautyDOLL. मैं हूँ डॉली। तो गाइस कैसे हो आप सब? I hope so कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। तो गाइस अभी प्रेजेंट में हूँ मम्मी के घर पर और क्यों हूँ वो भी आपको आगे बता दूँगी। और अभी यहाँ पर जैसे ही मैं मम्मी के घर पे आई थी, ये दोनों बच्चे मेरे यहाँ पर गाड़ी से खेलने लग गए थे। और यहाँ देख सकते हैं आप कि कितना प्यार हो रहा है अपने भाई से। <laughs> ये छोटा वाला भाई कभी-कभी ऐसे काम करता है ना कि मुझे खुद देख के हंसी आ जाती है इसके ऊपर। तो यहाँ पर ये दोनों तो खेल ही रहे थे और साथ में अराबी भी थी। और अराबी जो है जब से इसके बाल कटे हैं ना, बहुत ज़्यादा क्यूट लगने लग गई है। और मेरी भतीजियों में ये बात बहुत ज़्यादा ख़ास रही है कि बच्चे मतलब जैसे ये टकली हो जाती है ना तो और ज़्यादा प्यारी <laughs> लगती है। ऐसे मेरी जो बड़ी भतीजियाँ थी बड़ी सुंदर लगती थी जब टकली हो जाती थी, और आज जब ये हुई ना तो ये भी बड़ी अच्छी लग रही थी। और जैसे ही मैं यहाँ पर आई थी तो भाभी साफ़ सफाई में लगी हुई थी और शाम का वक्त था, मैं शाम को आई थी गाइस। और आज है मदर्स डे, तो मैं यहाँ पर अपनी मम्मी को बहुत ही प्यार से और अच्छे से विश करूँगी। और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी मम्मी के लिए और मतलब मम्मी से मिलके ऐसा लग रहा था कि मैं बहुत समय बाद मिली हूँ। <laughs> और आज का दिन तो भाई बहुत ज़्यादा ख़ास है और देख सकते हो आप लोग कि मेरी मम्मी भी मुझे बहुत ज़्यादा प्यार कर रही थी। और यश भी जो था वो इसलिए थोड़ा सा गुस्सा था कि वो खुद कहने लगा कि मम्मा मैं आपके लिए कोई गिफ्ट नहीं लाया हूँ, तो वो मुझे विश भी नहीं कर रहा था। मतलब बच्चे इतने बड़े हो जाते हैं कि पता ही नहीं चलता है। और यहाँ पर फिर मैं सबसे मिलने के बाद अपनी भाभी से भी मिली थी और मैंने उनको भी मदर्स डे विश किया था। और अपने ब्लॉग के थ्रू मैं अपनी और जो भाभियाँ हैं उनको भी भाई मदर्स डे विश कर दूँगी, क्योंकि भाई मम्मी के बाद जो दूसरे नंबर पे माएँ होती हैं वो भाभियाँ ही होती हैं। तो इसलिए मैं उन सब लोगों को मदर्स डे अपने ब्लॉग के थ्रू विश कर दूँगी। और आप सभी लोगों को मैं हैप्पी मदर्स डे बोलना चाहूँगी, जितनी भी माएँ हैं, क्योंकि आज का दिन जो रहता है ना वो बहुत ज़्यादा माओ के लिए स्पेशल रहता है। और आजकल तो देखिए को मतलब छोटा सेलिब्रेशन हो या बड़ा हो, हम लोग हर वो खुशी और हर वो प्यार अपनी फैमिली को देना चाहते हैं। तो वही बांटने मैं इधर आ गई थी। और यहाँ पर अराबी भी साफ़ सफाई में लग गई थी और उसको देख के तो मुझे बड़ा प्यार आ रहा था उसके ऊपर। जब से वो टकली हुई ना तो और ज़्यादा प्यारी प्यारी सी लगने लग गई है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि उसका मूड अच्छा हो ना तो वो बहुत अच्छे से खेल लेती है, अदरवाइज़ तो भाई मैंने कई बार बोला है कि रोना स्टार्ट करती है ना तो भाई चुप होने का नाम ले नहीं ले सकती। पर वो प्रेजेंट में बहुत ज़्यादा खुश थी और बहुत ही ज़्यादा मतलब मेरे साथ खेल रही थी और कैमरा देख के तो बड़ा खुश हो रही थी। तो आप लोगों से हाय हेलो उसकी चालू ही थी। उसके बाद गाइस मैंने थोड़ा समय घर पे बिताया मम्मी और भाभी के साथ, बच्चों के साथ। फिर मैं चली आई थी मार्केट, क्योंकि मेरा जो भाई था वो था ड्यूटी पर उसको आज बिल्कुल भी समय नहीं मिला। आज उसकी डेट मतलब दिन में ड्यूटी थी, डे ड्यूटी लग गई थी, तो इसलिए वो कुछ भी मतलब तैयारी नहीं कर पाया था। तो फिर मैंने सोचा कि चलो आ, मैं ही चली जाती हूँ और केक ले आती हूँ। और मेरे हस्बैंड भी ड्यूटी पर थे, लेकिन वो शाम को आ गए थे, तो मैं उन्हीं के साथ जा रही हूँ यहाँ पर। उसके बाद गाइस मैंने अपने भाई को भी यहीं से फ़ोन किया था कि अगर समय हो तो आ जाना, क्योंकि हमारे यहाँ एक चीज़ बहुत ज़्यादा स्पेशल है, स्पेशली बोलेंगे उसको, कि हमारे यहाँ जो केक रहती है ना बहुत ज़्यादा मतलब डिमांडेबल रहती है कि यही वाली केक खानी है। तो इसलिए मैं उससे पूछ रही थी कि कौन सी वाली केक ले ले। वैसे तो हम सभी लोगों को ब्लैक फॉरेस्ट वाली केक बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन आज की डेट में हम लोग जितनी भी बेकरी पे गए थे तो वहाँ मिल नहीं रही थी। और जब हम लोग यहाँ पर आए तो यहाँ पर बस मैंने पूछा ही है कि यहाँ पर ब्लैक फॉरेस्ट केक है कि नहीं, और उतने में वो तुरंत ही बिक गई। <laughs> तो मतलब ऐसा लग रहा था कि केक जो है वो जो चाहिए वो पता नहीं मिलेगी कि नहीं मिलेगी। फिर उसके बाद जब यहाँ पर नहीं मिली तो हम लोग फिर यहाँ से गए, निकल गए और फिर हम लोग और थोड़ा दूर गए। मतलब जो भी यहाँ पर झांसी में बड़ी-बड़ी बेकरियाँ हैं, तो हम लोगों ने सोचा कि चलो अगर वहाँ मिलेगी तो हम लोग यहाँ पर जा रहे हैं सदर की तरफ, क्योंकि आपको कहीं भी कोई चीज़ अगर ना मिले तो ये समझ लो कि सदर में तो वैसे मिल ही जाएगी। तो इसलिए फिर हम लोगों ने सोचा कि सदर चलते हैं, और सदर जो है वो हमारे घर से काफ़ी दूर था और आप लोग देख ही सकते हैं रात जो है वो काफ़ी थी। फिर भी हम लोगों ने सोचा कि भाई आ, ऐसा ना हो कि अगर वो चीज़ ना मिले तो फिर कोई खाए ना उसको, तो फिर मज़ा नहीं आता है। तो इसलिए फिर हम लोग आ गए थे यहाँ पर इस वाली बेकरी पे। तो यहाँ पर फाइनली गाइस जो हम लोग लेने आए थे, मतलब जो केक हम लोगों को चाहिए था वो फाइनली हम लोगों को यहाँ पर मिल गया था। और आप मानोगे नहीं गाइस, एक ही केक था और हम लोगों ने तुरंत उसको बोल दिया कि हाँ पैक कर दो, क्योंकि जो मिस्टेक वहाँ हुई थी दूसरी बेकरी पे, हम लोग नहीं चाहते थे कि वही मिस्टेक यहाँ पर हो, इसलिए हम लोगों ने तुरंत यहाँ पर पैक करा ली थी। और यहाँ का जो एड्रेस था वो मेरे भाई ने बताया था कि यहाँ चले जाओ, यहाँ मिल जाएगा, तो इसलिए फिर उसके कहने पे हम लोग यहाँ आ गए थे। और फिर हम लोगों ने यहाँ से जल्दी से केक लिया, क्योंकि समय जो है वो ज़्यादा ही होता जा रहा था। जैसे कि मैंने आपको बताया ही कि घर से काफ़ी दूर हम लोग निकल आए थे, इसलिए हम लोग ये नहीं चाहते थे कि और ज़्यादा लेट हो जाएं। और बच्चे सारे मैं छोड़ आई थी मम्मी के पास ही, और जब सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं तो घर में जो है वो तांडव सा हो जाता है, मतलब अब तो आपस में लड़ाई झगड़े सब स्टार्ट हो गए हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग आ गए थे घर पर और बच्चों की भी पार्टी हो गई थी। यहाँ पर बच्चों को लेके आ गए थे हम लोग किंडर जॉय और बच्चों को मतलब मेरे बच्चों को किंडर जॉय बहुत ज़्यादा पसंद है। वैसे उसमें कुछ ज़्यादा खास रहता नहीं है, आप सभी लोगों को मालूम होगा, बस टॉयज़ निकलते हैं, लेकिन फिर भी बच्चों को इतना पसंद है कि बता नहीं सकते। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी जो हालत है वो ऐसी लग रही थी कि पता नहीं मैं क्या करके आई हूँ, घूम घाम के कितना आई हूँ। लेकिन फिर भी मेरे दिमाग में बस ये था कि कहीं कुछ कमी ना रह जाए, इसलिए भाई जल्दी जल्दी सारा काम कर लो और निपटा लो। यहाँ पर मेरी मम्मी और भाभी दोनों ही लोग तैयार हो रहे थे। तो फिर उसके बाद आप देख सकते हैं कि मेरा भाई जो है वो ड्यूटी से आ गया था, रात के नौ बज गए थे और हम लोग उसी का वेट कर रहे थे कि जब ये आ जाएगा तब हम लोग केक कटवाएंगे। और वैसे भी और भाई तो यहाँ पर है नहीं है, सब अपनी अपनी ड्यूटी पर बिजी हैं। अभी इलेक्शन चल रहे हैं तो बहुत ज़्यादा बिज़ी हैं भाई लोग, सभी लोग, तो उन्हें छुट्टी भी नहीं मिलती है, इसलिए फिर ये यहीं था, तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर इसका वेट किया कि ये आ जाएगा जब ही हम लोग केक काटेंगे। और जैसे ही ये आया वैसे ही मुझे बहुत ज़्यादा तसल्ली हो गई थी कि चलो ये आ गया है तो अब काम जो है वो आगे के स्टार्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारे ये लोग खाने पीने में ही लगे हुए थे बच्चे। और यहाँ पर मेरी जो मम्मी है वो हो गई हैं रेडी। और आज जो है मेरी मम्मी सबसे प्यारी लग रही थी और मम्मी ने जो है हम लोगों से पूछ के ही साड़ी पहनी थी कि कौन सी पहन ले, तो हम लोगों ने ये डिसाइड करके बता दी थी। और यहाँ पर मेरी जो भाभी हैं वो भी रेडी हो चुकी हैं, दोनों बहुत ही प्यारी लग रही थी। और बस मैं जो थी मैं ही तैयार नहीं हुई थी क्योंकि टाइम जो है बहुत ज़्यादा हो गया था। वैसे तो मैं सोच रही थी कि साड़ी वाड़ी पहन लूँ, लेकिन आ, मुझे पता नहीं था कि भैया घर पे है नहीं है तो मुझे मार्केट जाना पड़ जाएगा। लेकिन मैंने फिर इसी में एडजस्ट कर लिया था। <laughs> पर मैं यही मम्मी से बोल रही थी कि आज मम्मी आप अच्छे से तैयार हो जाओ, हम लोगों का क्या है, क्योंकि आज का जो दिन है वो मम्मी का ज़्यादा स्पेशल था और हम लोग उसको और ज़्यादा स्पेशल करना चाहते थे। तो यहाँ पर जो केक मैं लेके आई थी मैंने यहाँ रख दी थी फ्रिज में, तो भैया भी आ गया था, सभी लोग आ गए थे और सब लोग रेडी हो गए थे। तो यहाँ पर केक जो है वो कटने की होने लग गई थी तैयारी और भाभी यहाँ पर केक निकालने लग गई थी। और जैसे ही यहाँ पर केक वगैरह निकाला, उसमें हम लोग सोच रहे थे शायद कैंडल वगैरह नहीं है, लेकिन भगवान की दया से सारा सामान निकल आया था, क्योंकि फिर दिक्कत हो जाती, फिर हम लोगों को जाना पड़ जाता इस चक्कर में। फिर उसके बाद यहाँ पर मैं केक वगैरह निकालने लग गई थी और यहीं पर सब लोग आके बैठ गए थे मम्मी के पास, क्योंकि आज हम लोगों को मम्मी को केक काटते हुए अच्छे से प्यार से सब लोगों को देखना था कि, कि अच्छे से जल्दी से केक कट हो जाए, क्योंकि भूख भी सब लोगों को लगने लग गई थी। लेकिन बच्चे आप देख सकते हैं कि इतने खुश थे केक को देख के।
और ये छोटे छोटे बच्चे हैं ना तो जब ये लोग केक देखते हैं तो बड़ा खुश हो जाते हैं। और बच्चों को खुश देख के गाइस हम सब लोग खुश हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कि सारे बच्चे, उनको ये लग रहा था कि बस केक खाने को मिल जाए। मैं डांट रही थी पर ये लोग मानने वाले थे नहीं, तो मैंने कहा मम्मी जल्दी से केक कट कर लो। तो सारी तैयारी मैंने यहाँ पर कर दी थी और जल्दी से मैंने यहाँ पर कैंडल वगैरह भी लगा दी थी। मम्मी मना कर रही थी क्योंकि मम्मी लोग ये बोलती हैं कि ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं, लेकिन बच्चों की खुशी के लिए माँ बाप भी मतलब एडजस्ट कर ही लेते हैं। तो वो सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर सब लोग अपने में लगे थे और मैं अपने में लगी थी कि जल्दी से केक कट हो जाए, वरना कोई भी बच्चा इसमें हमला कर सकता है केक में और उनको संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं केक जो है वो बहुत ज़्यादा प्यारा और अच्छा लग रहा था। इसमें I love you mom लिखा हुआ था और एक टीगर भी लगा हुआ था हाँ, हैप्पी मदर्स डे का। तो बहुत ही अच्छा केक लग रहा था। तो यहाँ पर सारी तैयारी हो गई थी केक कट करने की और यहाँ पर मम्मी ने सबसे पहले केक कट किया और हम सब लोग मम्मी के साथ बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे। आप देख सकते हैं बच्चे भी क्लैपिंग कर रहे थे, सभी लोग खुश हो रहे थे। वैसे तो प्लानिंग गाइस हमेशा यही रहती है कि हम लोग बाहर जाके सेलिब्रेट कर ले, लेकिन आज के दिन किसी को समय नहीं मिल पाया और भाई जो है वो छुट्टी लेने की बोल भी रहा था, पर इलेक्शन की वजह से उसको छुट्टी भी नहीं मिली, तो वो मतलब ड्यूटी पर था तो फिर बाहर जाना हो नहीं पाया। वैसे तो हम लोग हमेशा बाहर ही चले जाते हैं, बाहर ही सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन जब जेंट्स घर में ना हो तो फिर लेडीज़ अकेले कहाँ जाएंगी, तो वो चीज़ हो जाती है क्योंकि सारा मैनेज जो होता है और सब कुछ देखना जो होता है वाकई में जेंट्स लोग ही कर पाते हैं। और यहाँ पर मम्मी ने सबको अपने हाथों से केक खिलाया <laughs> और मैं भी यहाँ पे बैठ गई थी और मैं मम्मी से यही बोल रही थी कि मुझे बड़ा सा केक खिलाना है और मम्मी ने वाकई में एक बड़ा सा पीस लेके मुझे बड़ा सा खिला दिया था और मैं बड़ी खुश हो गई थी। और ये जो मोमेंट रहते हैं ना, ये लगता है कि बस ये जो यादें हैं हमेशा इसी प्रकार से बनी रहें। और मैं अपनी मम्मी को मतलब सामने से भी बहुत सारी विशेष दी और आप लोगों के साथ भी बोलूँगी कि मैं बहुत ज़्यादा अपनी मम्मी को विशेष देना चाहूँगी कि भाई मम्मी हमेशा खुश रहे और बहुत सारी मम्मी की उम्र हो, हज़ारों साल, और मम्मी का आशीर्वाद हम सब लोगों पे हमेशा ऐसे ही बना रहे। और यहाँ पर जो मेरा भाई था वो अपनी बेटी के साथ बहुत ज़्यादा मजाक उसका चल रहा था, क्योंकि वो जैसा जैसा कर रहा था वैसा वैसा वो कर रही थी, कॉपी कर रही थी, तो उसको बड़ा मज़ा आ रहा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बच्चे जो है नाचने लग गए थे और बहुत मतलब मैं बार बार बोलूँगी कि सब लोग बहुत ज़्यादा खुश थे। उसके बाद गए हम लोग अपनी मम्मी के लिए मतलब दो तीन दिन पहले ही गिफ्ट ले आए थे, जैसे ही भाई को समय मिला था। तो यहाँ पर सब लोगों ने मम्मी को गिफ्ट दिए, जो भी है आप लोग सामने देख सकते हैं। और उसके बाद बारी आ गई थी मेरी, तो यहाँ पर मैंने भी मम्मी को गिफ्ट दिया अपनी तरफ से और मेरे हस्बैंड हैं, हम लोग साथ में।
और फिर उसके बाद मेरा जो छोटा भाई है वो यहाँ पर था नहीं, ना उसकी वाइफ है, वो लोग बाहर हैं। तो उसका जो गिफ्ट है गाइस ये वाला है, वो मैंने दे दिया था अपने हाथों से मम्मी को, क्योंकि मैंने सोचा कि वो ब्लॉग देखेगा तो देख लेगा। और वैसे तो भाई मुझे पता नहीं है कि मेरे भाई लोग ब्लॉग वगैरह देखते हैं कि नहीं देखते, इतना समय मिलता भी है कि नहीं, तो वो चीज़ है। लेकिन हाँ, उसको पिक ज़रूर भेज देंगे कि हाँ हम लोगों ने तुम्हारा गिफ्ट दे दिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पर हम लोगों ने, सब लोगों ने मिलके खाया केक, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था क्योंकि सबकी पसंद का था। और वैसे भी जब चीज़ सबकी पसंद की होती है ना तो उसे खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब सबने कर लिया था चेंज, और मैं यहाँ बैठ के आप लोगों से बोल रही हूँ कि केक खा लो, <laughs> क्योंकि आज जो है वो मेरा या मेरी मम्मी का दिन नहीं है, सभी माँओं का दिन है। तो सब लोगों को एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगी, सभी माँओं को हैप्पी मदर्स डे। और ये दिन हमेशा इसी प्रकार से आता रहे और अच्छे से हम लोग मनाते रहें। उसके बाद गाइस बहुत रात हो रही थी, केक ही हम लोगों ने नौ बजे के बाद काटा था। तो यहाँ पर भाभी लग गई थी खाना पीना बनाने में। सब्जी जो है वो पहले ही हम लोगों ने तैयार कर ली थी, मतलब बनाई भाभी ने ही थी। और यहाँ पर रोटी जो है भाभी सेकने लग गई थी, क्योंकि रोटियाँ तो गर्म ही गर्म अच्छी लगती हैं। तो उन्होंने यही बोला था कि जब सब लोग रोटियाँ खाएंगे, मतलब खाना खाएंगे, तभी मैं गर्मा गर्म सेक दूँगी। तो भाभी यहाँ पर रोटी बनाती जा रही थी गरम गरम। सब लोग बैठ गए थे खाना खाने के लिए और मैं यहाँ पर सबको लगा के देती जा रही थी। और जिसको जो चाहिए था, मतलब सबको खाना खिलाने की हमेशा की तरह मेरी ही ज़िम्मेदारी थी, तो मैंने सबको यहाँ पर खाना वगैरह खिलाया। उसके बाद गाइस जब सबने खा लिया, फिर मैंने और भाभी ने आराम से बैठ के खाना खाया। और रात हम लोगों को घर जाते समय बहुत ज़्यादा हो गई थी, वो तो मैं आपको दिखा दूँगी कि कितना समय लग गया था। वैसे तो मेरी मम्मी बोलने लग गई थी कि रुक जाओ, लेकिन यही हो जाता है कि रुकने के लिए अगर जैसे रुकने की सोचो ना तो बहुत सामान इधर से उधर करना पड़ता है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए फिर मैं रुकी नहीं थी। और यहाँ पर हम लोग आ गए अपने घर, और यशवी जो है वो अपनी साइकिल से गए थे नानी के घर पर, तो यशवी ने साइकिल खड़ी कर दी है अंदर। और यहाँ पर ये छोटा वाला, इसको चाहिए था अपना ट्रैक्टर, क्योंकि जैसे ही आया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको खेलना था ट्रैक्टर से। ये दोनों खेलने लग गए थे। और मेरे जो हस्बैंड हैं उन्होंने गाड़ी वगैरह अंदर रखी और यहाँ पर लाइट वगैरह हम लोगों ने ऑन की और फिर उसके बाद आ गए हम लोग अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाइमिंग जो है वो साढ़े दस हो चुकी है। तो गाइज़ मैं अब इसी के साथ कर दूँगी वीडियो का एंड। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, love you all guys.